अगर आपका फर्न का प्लांट बुरी तरह से रूट बाउंड हो गया है तो उसे एक दिन पहले अच्छे से पानी दे दें, फिर उसको अगले दिन आप गमले से निकाल लें और कुछ इस तरह से दो भागों में बांट लें। अगर प्लांट ज़्यादा बड़ा है तो आप उसके तीन हिस्से भी कर सकते हैं। और फिर इन भागों को आप अलग-अलग गमलों में कुछ इस तरह से लगाइए, मिट्टी डाल करके और थोड़ी सी कंपोस्ट डाल करके मिट्टी तैयार करके उन्हें अलग-अलग गमलों में आप इस तरह से लगाइए। और जो मिट्टी में से जो सीड निकले हैं, जो फर्न के होते हैं, उनको आप फेंकिएगा नहीं, वो वापस से आप इसी मिट्टी में डाल दीजिए फर्न के साथ, क्योंकि उनसे भी एक छोटा सा प्लांट फर्न का डेवलप हो जाता है। और इस तरह से देखिए मैंने दो पॉट तैयार कर लिए।